दोस्तों class 12th के प्रैक्टिकल चल रहे हैं और अगर आपने चार्ट या फिर मॉडल में ट्रांसफार्मर बनाया है तो बस आठ मिनट का ये वीडियो देख लो, आपको 30 में 30 नंबर मिलने वाले हैं। आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, आप अच्छे से अपना viva कंप्लीट कर लोगे। स्वागत है सभी का exams with MS YouTube channel पर। Class 12th physics transformer अगर आपने चार्ट या मॉडल पर बना रखा है तो जब आप viva देने जाओगे, जब हमारा प्रैक्टिकल होता है तो बाहर से एग्जामिनर सर viva लेने आते हैं और वो आपसे उस टॉपिक पर क्वेश्चन पूछते हैं जो कि आपने चार्ट या फिर मॉडल में बनाया होता है। मॉडल भी थर्माकोल वगैरह का आप बनाते हैं, वरना चार्ट पे ज़्यादातर स्टूडेंट अपने टॉपिक को बनाते हैं। तो अगर आपने ट्रांस ट्रांसफार्मर के बारे में बनाया है तो आपको viva में जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे, मैं पूरे क्वेश्चन यहां पर आंसर के साथ यहां पर आपको बताने वाला हूं। बिल्कुल लास्ट तक वीडियो देखना, अपने प्यारे दोस्त को भी ये वीडियो शेयर कर दो ताकि उसकी भी हेल्प हो जाए और उसको भी 30 में 30 मिले, जिस तरह से आपको 30 में 30 नंबर मिलने वाले हैं। सबसे पहले प्रश्न जो पूछा जाएगा कि ट्रांसफार्मर जब आप बना के ले जाओगे चार्ट पे तो यही पूछा जाएगा कि ट्रांसफार्मर क्या है। ट्रांसफार्मर क्या है, तो आपको बताना है कि ट्रांसफार्मर एक ऐसा साधन है जो वोल्टेज को परिवर्तित करता है। वोल्टेज को परिवर्तित कैसे करता है? दो तरह से परिवर्तित कर सकता है, या इस तरह से भी उत्तर हम दे सकते हैं कि ट्रांसफार्मर उच्च विभव को निम्न विभव और निम्न विभव को उच्च विभव में परिवर्तित करने का कार्य करता है। तो ये ट्रांसफार्मर की परिभाषा है कि ट्रांसफार्मर एक ऐसा साधन है जो वोल्टेज परिवर्तित कर सकता है। ये उच्च विभव को निम्न विभव या निम्न विभव को उच्च विभव में परिवर्तित करने का कार्य करता है। दूसरा प्रश्न, ट्रांसफार्मर का आविष्कार कब और किसने किया? तो आपको बताना है कि ट्रांसफार्मर का आविष्कार माइकल फैराडे ने 1931, माफ कीजिए ये 1831 होगा, तो यहां पर माइकल फैराडे ने कब किया? 1831 में किया, ठीक है, माइकल फैराडे ने। अगला प्रश्न जो viva में एग्जामिनर सर आपसे पूछ सकते हैं ट्रांसफार्मर पर, ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? बच्चों ये आपसे वो प्रश्न पूछ सकते हैं। तो आपको सीधा सिंपल जवाब देना है कि ट्रांसफार्मर अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। ट्रांसफार्मर अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है, सिंपल सा आंसर। अगला प्रश्न है कि ट्रांसफार्मर कितने प्रकार का होता है? भाई ट्रांसफार्मर बना के ले जाओगे तो ये भी क्वेश्चन वहां पर पुट ऑन कर सकते हैं, पुट कर सकते हैं कि ट्रांसफार्मर कितने प्रकार का होता है। तो ट्रांसफार्मर आपको बताना है कि सर दो प्रकार का होता है, उच्चाई और अपचाई। उच्चाई और अपचाई, ठीक है, उच्चाई इस तरह से लिख देंगे, उच्चाई या आएगा लास्ट में, उच्चाई और अपचाई। तो उच्चाई निम्न विभव को उच्च विभव में बदल सकता है और अपचाई उच्च विभव को निम्न विभव में, यानी उच्च वोल्टेज को निम्न वोल्टेज में बदलेगा। यानी कि जो उच्चाई होता है ये लो वोल्टेज को हाई वोल्टेज में बदल सकता है और जो अपचाई होता है वो हाई वोल्टेज को लो वोल्टेज में बदलने का कार्य करता है बच्चों। अगला प्रश्न यहां पर है कि ट्रांसफार्मर किस धारा, किस धारा पर काम करता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव जो सर आपसे पूछ सकते हैं कि ट्रांसफार्मर किस धारा पर काम करता है, तो ये सिर्फ और सिर्फ एसी यानी कि प्रत्यावर्ती धारा, अल्टरनेटिंग करंट पे काम करता है। ट्रांसफार्मर डीसी करंट पे बच्चों नहीं लगता है। अगला प्रश्न है हमारे पास कि ट्रांसफार्मर की क्रोड किस धातु की बनी होती है। जो ट्रांसफार्मर की क्रोड होती है वो किस धातु की बनी होती है, ये आपको बताना है। तो इसका सीधा सिंपल सा आंसर है कि जो ट्रांसफार्मर की क्रोड होती है ये नर्म लोहे की बनाई जाती है। किसकी बनाई जाती है बच्चों? नर्म लोहे की। नर्म लोहे की बनी होती है ट्रांसफार्मर की क्रोड। अगला प्रश्न viva में आपसे पूछा जाएगा, पूछा जा सकता है कि ट्रांसफार्मर की दक्षता कितनी होती है। तो सामान्यतः ट्रांसफार्मर की जो दक्षता होती है ये सत्तर प्रतिशत से लेकर पचानवे प्रतिशत तक रहती है। सत्तर प्रतिशत से पचानवे प्रतिशत। वो पूछेंगे बताओ ट्रांसफार्मर की दक्षता कितनी होती है, तो आपको बताना है सर ट्रांसफार्मर की दक्षता सत्तर प्रतिशत से लेकर पचानवे प्रतिशत तक, पचानवे प्रतिशत तक होती है। अगला प्रश्न, ट्रांसफार्मर में भंवर धाराओं से क्या हानि होती है? सर पूछ रहे हैं बताओ ट्रांसफार्मर में भंवर धारा से क्या नुकसान होता है, इस तरह से पूछ लेंगे। तो आपको बताना है कि ट्रांसफार्मर की क्रोड गर्म हो जाती है जिससे कि ऊष्मा की हानि होती है, मतलब ऊर्जा की हानि होती है। ठीक है, तो भंवर धारा से क्या हानि होती है? ऊर्जा और ऊष्मा की हानि होती है। ये बताना है आपको। ट्रांसफार्मर की क्रोड गर्म हो जाती है भंवर धारा के कारण, जिससे ऊष्मा की हानि होती है। अगला प्रश्न बच्चों की ट्रांसफार्मर में क्रोड को पटलित क्यों रखा जाता है? ठीक है, लेयर्ड क्यों रखा जाता है? ट्रांसफार्मर में क्रोड को पटलित क्यों रखा जाता है? तो यहां पर आपको बताना है सर भंवर धारा को कम करने के लिए। सिंपल सा आंसर। पूछें कि ट्रांसफार्मर में क्रोड को पटलित क्यों रखा जाता है, तो आपको बताना है भंवर धारा को कम रखने के लिए। और भंवर धारा से क्या हो जाता है? क्रोड गर्म हो जाती है और जिससे हमें ऊष्मा की हानि होती है। क्वेश्चन नंबर टेन, ट्रांसफार्मर में कौन सा तेल डाला जाता है और क्यों डाला जाता है? ठीक है, पूछ दें कि ट्रांसफार्मर में क्यों तेल डाला जाता है, ट्रांसफार्मर में कौन सा तेल डाला जाता है और क्यों डाला जाता है, बताओ। तो आपको बड़े सम्मान के साथ ये उत्तर देना है कि ट्रांसफार्मर, ट्रांसफार्मर में नेफ्थिक ऑयल डाला जाता है। कौन सा ऑयल बच्चों? नेफ्थिक ऑयल डाला जाता है। क्यों डाला जाता है? क्योंकि ट्रांसफार्मर क्रोड को ठंडक या शीतलता प्रदान करने के लिए, शीतलन प्रदान करने के लिए डाला जाता है, जिससे ऊष्मा की हानि कम होती है। ठीक है, ये आपको बताना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा यहां पर आएगा, ये क्वेश्चन नंबर टेन हो गया। तो कौन सा तेल डाला जाता है बच्चों? नेफ्थिक ऑयल। क्यों? शीतलन प्रदान करने के लिए क्रोड को, जिससे ऊष्मा की हानि ना हो। क्वेश्चन नंबर इलेवन की ट्रांसफार्मर को डीसी धारा पर प्रयोग क्यों नहीं करते? ट्रांसफार्मर को डीसी धारा पर प्रयोग क्यों नहीं करते? तो सिंपल से आपको बताना है क्योंकि दिष्ट धारा में अन्योन प्रेरण नहीं होता है, जबकि ट्रांसफार्मर अन्योन प्रेरण के सिद्धांत पर ही कार्य करता है, इसलिए इसको हम दिष्ट धारा पर अप्लाई नहीं करते। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास कि ट्रांसफार्मर की दक्षता का सूत्र बताओ। तो ट्रांसफार्मर की दक्षता ईटा बराबर होता है निर्गत शक्ति बटे निवेशी शक्ति। क्या होता है? निर्गत शक्ति बटे निवेशी शक्ति, ये क्वेश्चन होता है। और लास्ट क्वेश्चन जो पूछेंगे सर आपसे कि exams with MS YouTube channel को आपने सब्सक्राइब किया है जो आपको viva के क्वेश्चन प्रोवाइड कराते हैं, तो आपको बताना है जी हाँ हमने कर लिया है। तो बाकी प्लेलिस्ट में आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो के इंपॉर्टेंट viva क्वेश्चन मैंने दिए हैं, तो उस प्लेलिस्ट को जाकर चेक कर लेना। इसका पीडीएफ भी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। सारे आंसर के सहित मैंने यहाँ पर ये पीडीएफ आपको दिया है। ये वीडियो आपने अच्छे से देख लिया है, समझ गए होंगे सभी कि ट्रांसफार्मर अगर आपने चार्ट पर बनाया है या ट्रांसफार्मर का मॉडल बनाया है तो किस प्रकार से आपसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं और आपको कैसे उनके उत्तर देना है बच्चों। सो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। ट्रांसफार्मर टॉपिक का के लिए कहा था, और कोई टॉपिक हो तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बनाना, उस पर भी आपको तुरंत वीडियो प्रोवाइड कराया जाएगा। तो क्वेश्चंस आप यहाँ पर देख सकते हैं। ट्रांसफार्मर क्या है? ऐसा साधन जो वोल्टेज परिवर्तित करता है। कितने प्रकार, किसने आविष्कार किया? माइकल फैराडे ने 1931 में। किस सिद्धांत पर कार्य करता है? अन्योन प्रेरण के सिद्धांत पर। कितने प्रकार का होता है? उच्चाई और अपचाई। उच्चाई निम्न वोल्टेज को उच्च वोल्टेज, अपचाई उच्च को निम्न में। ट्रांसफार्मर किस धारा पर काम करता है? प्रत्यावर्ती धारा पर। क्रोड किसकी बनी होती है ट्रांसफार्मर की? तो नर्म लोहे की बनी होती है। ट्रांसफार्मर की दक्षता कितनी होती है? सत्तर से पचानवे प्रतिशत तक। ट्रांसफार्मर में भंवर धारा से क्या हानि होती है? तो आपको बताना है ऊष्मा की हानि होती है। ट्रांसफार्मर कोड पटलित क्यों रखा जाता है? तो भंवर धारा को कम करने के लिए। ट्रांसफार्मर में कौन सा तेल डाला जाता है? नेफ्थिक ऑयल डाला जाता है शीतलन प्रदान करने के लिए, जिससे ऊष्मा हानि ना हो। ट्रांसफार्मर डीसी धारा पर प्रयोग क्यों नहीं करते हैं? क्योंकि दिश धारा में अन्योन प्रेरण नहीं होता, जबकि जो ट्रांसफार्मर है वो अन्योन प्रेरण के सिद्धांत पर ही काम करता है। ट्रांसफार्मर की दक्षता का सूत्र क्या होता है? दक्षता ईटा बराबर निर्गत शक्ति बटे निवेशी शक्ति। सो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thanks for watching and listening me. इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा।
टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जल्दी से जाकर आप वहां पर ज्वाइन कर लीजिए, आपको वहां पर इसका पूरा कंप्लीट पीडीएफ मिल जाएगा। और अगर आपको कोई और टॉपिक पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए हैं तो उन, उन टॉपिक का नाम आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना। और आप ये वीडियो कौन से शहर कौन से गांव से देख रहे थे बच्चों, अपने शहर या गांव का नाम, शहर या गांव का नाम कमेंट में ज़रूर लिखना। आपके प्रैक्टिकल के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं और आपके, आपके बोर्ड एग्जाम की तैयारी के लिए हम यहाँ पर आपको मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर सभी कुछ प्रोवाइड करा रहे हैं बच्चों। इंपॉर्टेंट पीडीएफ, प्री बोर्ड के पेपर भी चैनल पर अवेलेबल हैं, तो उनको जाकर ज़रूर चेक कर लेना। प्रैक्टिकल के सारे वीडियोस यहाँ पर आ चुके हैं, लाइव वीडियो भी मैंने आपको दिया है अलग-अलग फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो का, जहां पर आप देख सकते हैं कि किस तरह से viva हो रहा है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। पढ़ते रहो, आगे बढ़ते रहो, ठीक है। Good luck for your exams. Channel को ज़रूर सब्सक्राइब कर लो।